जीएसटी के कुछ पॉइंट को समझते हैं। पहला पॉइंट है कि फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस की आईटीसी क्लेम करने की लास्ट डेट THIRTY NOV 2024 है। क्या सच में ऐसा है? देखते हैं। जीएसटीआर टू बी के बेसिस पे हम लोग आईटीसी लेते हैं थ्री बी के अंदर। टू बी जो है हमारी फोर्टीन नवंबर को जनरेट होती है। टू बी जब फोर्टीन नवंबर को जनरेट होती है तो उसमें वही इनवॉइसेस रिफ्लेक्ट होती हैं जो वेंडर ने इलेवेंथ नवंबर तक फाइल की है। इलेवेंथ नवंबर को अगर के बाद में अगर कोई रिटर्न फाइल करता है तो वो टू बी फोर्टीन दिसंबर वाले उसमें आएगी। तो इस केस में हमारी THIRTY NOV वाली डेट चली जाएगी। तो फ्रेंड्स, एक्चुअल में मेरी आईटीसी क्लेम करने की जो डेट है वो मेरे काउंटर पार्टी के जीएसटीआर वन इलेवेंथ नवंबर तक फाइल करने वाली उस पर है। अगर वो नहीं आती है तो फिर मैं THIRTY NOV मेरे लिए कोई रेलेवेंट डेट नहीं होगी। इस केस में मैं अपनी GSTR three B delay नहीं करूंगा और अननेसेसरी में इंटरेस्ट पेनल्टी नहीं पे करूंगा। अब इसी को साथ साथ जोड़ा जाता है रूल थर्टी सेवन ए, जो कि होता है हमारा रिवर्सल इनपुट टैक्स क्रेडिट और री अवेलमेंट। ध्यान रखिए थर्टी सेवन ए क्या बोलता है। थर्टी सेवन ये बोलता है कि एक्स वाई जेड कंपनी ने जनवरी 2024 की इनवॉइस जीएसटीआर वन में दिखाई और उसको फाइल कर दी। यहाँ पर वो फाइल कर रहा है, लेकिन एक्स वाई जेड कंपनी ने जीएसटीआर थ्री बी को फाइल नहीं किया। कब तक? THIRTY NOV 2024 तक। इस केस में ध्यान रखिए, अब ए बी सी इस एक्स वाई जेड कंपनी की इनवॉइस का रेसिपिएंट था। उसने क्या किया कि जीएसटीआर वन में फाइल की एक्स वाई जेड कंपनी ने, तो ए बी सी के टू बी में दिखा और इसने आईटीसी ले लिया। अब यहाँ पर A B C I T C लेके बैठा हुआ है, whereas X Y Z company GSTR three B file नहीं कर रही है। इस केस में ए बी सी को रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो THIRTY NOV 2024 से पहले पहले अपनी जीएसटीआर थ्री बी के अंदर इस आईटीसी को रिवर्सल कर दे। अगर वो इसका रिवर्सल नहीं करता है तो फिर एबीसी को पेमेंट कर, इंटरेस्ट का पेमेंट करना पड़ेगा। अगर रिवर्सल कर देता है तो कोई भी इंटरेस्ट नहीं लगेगा THIRTY NOV तक। बाद में अगर ये X Y Z company GSTR three B file करता है तो एबीसी रेसिपिएंट इसके आईटीसी ले सकता है। यहाँ पर THIRTY NOV वाली कोई भी ड्यू डेट आपको बीच में नहीं आएगी। तो ये डिफरेंस था थर्टी सेवन ए के अंदर। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं जीएसटीआर वन अमेंडमेंट। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ। जीएसटीआर वन ए कब ओपन होगी? या तो जीएसटीआर वन की फाइलिंग की ड्यू डेट जो कि इलेवेंथ है, या actual filing of GSTR one, मतलब इलेवेंथ के बाद अगर आप ट्वेल्व थर्टीन को जीएसटीआर वन फाइल कर रहे हो तो उसके बाद में जीएसटीआर वन ही आपकी पिक्चर में आएगी। और कब तक आएगी? जब तक आप जीएसटीआर थ्री बी फाइल नहीं करते हो उससे पहले जीएसटीआर वन में अमेंडमेंट कर सकते हो related to GSTR one. Friends, अगर आपने कोई रिकॉर्ड जीएसटीआर वन ए में सेव किया हुआ है, जीएसटीआर वन को फाइल नहीं किया और जीएसटीआर थ्री बी फाइल करने जा रहे हैं तो आपको एरर आएगा। रेसिपिएंट के जीएसटीएन नंबर को आप जीएसटीआर वन के अंदर नहीं ऐड अमेंड कर सकते, न्यू रिकॉर्ड को ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ हम advisory देख लेते हैं जीएसटीआर 8 के रिलेटेड। तो इसमें ध्यान रखिए 10 जुलाई 2024 ऑनवर्ड्स जो टीसीएस की रेट थी वो 0.5% रह गई है। इससे पहले 1% थी, लेकिन अब 0.5% रह गई है, तो उसके अकॉर्डिंगली ई कॉमर्स वाले को अपना टीसीएस काटना पड़ेगा। इंट्रोडक्शन किया गया था आरसीएम लाइबिलिटी और आईटीसी स्टेटमेंट का। अगर आपने कोई ओपनिंग बैलेंस ऑलरेडी डाला हुआ है और उसको अमेंड करते हैं तो ध्यान रखिए तीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस से पहले पहले इसको अमेंड कर लीजिए, अदरवाइज आपकी आरसीएम लाइबिलिटी का ओपनिंग बैलेंस का अमेंडमेंट फैसिलिटी खत्म हो जाएगी। इसके अंदर क्या बताया था कि जो जीएसटी थ्री बी में हम लाइबिलिटी पे करते हैं उससे ज़्यादा हम आईटीसी का क्लेम नहीं कर सकते, वो एक चेक लगाया था। फ्रेंड्स ध्यान रखिए अब जीएसटीआर 1 के अंदर टेबल नंबर 6 में जो है टेबल नंबर जो अनरजिस्टर्ड वाली इंटर स्टेट सप्लाई है, जो पहले ढाई लाख रुपए से ज़्यादा की इनवॉइस को आपको रिपोर्ट करना पड़ता था, अब उसको रिड्यूस करके 1 लाख कर दिया गया है। ये अब लाइव हो चुकी है, तो इसके बारे में भी आप ध्यान रखिए। Friends, hard locking of auto populated liability in GSTR three B जनवरी 2025 से एज पर GST advisory आपकी जीएसटीआर थ्री बी में जो ऑटो पॉपुलेटेड लाइबिलिटी है जीएसटीआर 1, वन ए और आईएफएफ वो हार्ड लॉकिंग हो जाएगी, मतलब आप उसमें कोई भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे, ऐसा जनवरी 2025 में इन्होंने बोला है। आईएमएस आ चुका है, लेकिन जीएसटीआर थ्री बी के अंदर जो आईटीसी ऑटो पॉपुलेट हो रही है उसके हार्ड लॉकिंग की बात अभी नहीं की गई है, ये बाद में एड्रेस की जाएगी। फ्रेंड्स आईएमएस के बारे में चार पॉइंट देख लेते हैं। अगर आईएमएस में आप कोई भी एक्शन नहीं लेते हो तो वो डीम्ड एक्सेप्टेड माना जाएगा और डायरेक्टली आपके जीएसटीआर टू बी में आ जाएगा। फ्रेंड्स वही रिकॉर्ड आईएमएस से जीएसटीआर टू बी में फ्लो होंगे जो कि सेव्ड है और सप्लायर के द्वारा सप्लायर के द्वारा सेव कर लिए गए हैं। अगर वो या टू बी फाइल्ड और filed after GSTR two B cut off तो वो आपके जीएसटीआर टू बी में फाइल नहीं होंगे। तो फ्रेंड ध्यान रखिए कि जो सप्लायर ने फाइल किए हुए हैं बिफोर ड्यू डेट वही आपके जीएसटीआर टू बी के उसमें आएंगे। अगर कोई सप्लायर सेव रिकॉर्ड में चेंज करता है तो ध्यान रखिए कि जो अमेंडेड रिटर्न अमेंडेड जो डॉक्यूमेंट है वही आपके इसमें फ्रेश रिकॉर्ड में माना जाएगा। अगर कोई भी रिकॉर्ड डिलीट करता है सप्लायर के द्वारा रेस्पेक्टिव तो और रेसिपेंट ऑलरेडी उस पर कुछ एक्शन ले लिया है तो वो आईएमएस से डिसअपेयर हो जाएंगे। फ्रेंड्स इसी के साथ साथ जो एक और advisory आई है जिसके अंदर एग्रीगेट टर्नओवर 10 करोड़ रुपए वालों को अब जो 1 अप्रैल 2024 है उसमें ई इनवॉइस जनरेट करने के लिए 30 दिन पुरानी इनवॉइस को वो जनरेट नहीं कर सकते हैं। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। फर्स्ट अप्रैल 2025 की कोई इनवॉइस की डेट है तो आप मैक्सिमम ई इनवॉइस के लिए 30 अप्रैल 2025 तक ही उसको ई इनवॉइस जनरेट कर सकते हैं, जिसकी डेट 1 अप्रैल है। अगर 30 अप्रैल के बाद में आप इसको जनरेट करने जाएंगे ई इनवॉइस, तो ये फिर ई इनवॉइस जनरेट नहीं होगी। एक और advisory देख लेते हैं जो कि रिलेटेड है आपकी G S D R C zero three A. Friends, इसका क्या लॉजिक है कि जब एस एस सी के पास कोई नोटिस आया तो उसने नोटिस का जो डिमांड है वो पेमेंट किया, आ, पेमेंट किया, पेमेंट टुवर्ड्स डिमांड फैसिलिटी को यूज़ करते हुए नहीं किया, बल्कि D R C zero three के थ्रू कर दिया। अब इससे प्रॉब्लम क्या होती है कि जो आपका लाइबिलिटी रजिस्टर है उसमें डिमांड क्लोज नहीं होती है, वेरेज आप पेमेंट करके बैठ चुके हैं। तो इसको ही मिटिगेट करने के लिए D R C zero three A लेके आए हैं। D R C zero three के अंदर क्या होगा, थ्री ए लेके आए हैं इसके, लेकिन D R C zero three जिनमें कॉज ऑफ पेमेंट है वॉलेंट्री और अदर्स, उसी को यूज़ किया जाएगा। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, A R I number enter करना पड़ेगा D R C zero three का और रेलेवेंट डिमांड का ऑर्डर नंबर पोर्टल पर बाकी इन्फॉर्मेशन अपना आप आ जाएगी। फिर आप उसका लिंकिंग कर सकते हैं। लिंकिंग होने के बाद में अगर एक बार एडजस्टमेंट हो गया तो जो आपकी लाइबिलिटी, लाइबिलिटी थी वो अभी भी क्लोज नहीं हुई थी, वो क्लोज हो जाएगी। तो इस तरीके से D R C zero three A का आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये ये कुछ अपडेट्स है जो मैंने आपके सामने लिखे। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। टिल then जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।